आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ प्याज और हरी मिर्च की एकदम नई और अनोखी रेसिपी। इस रेसिपी को देख के सबके मुंह में पानी आएगा और कोई खाए बिना रह नहीं पाएगा। तो चलिए देर किस बात की, शुरू करते हैं आज की रेसिपी। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे मीडियम साइज के तीन प्याज ले लिए हैं, साथ में लिया है चार हरी मिर्च और लिया है बहुत सारा हरा धनिया। आप मिर्ची की क्वान्टिटी थोड़ी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, या फिर आप ये बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अब हम प्याज को कट करेंगे और जो प्याज का डंठल होता है उसे हम कट करके अलग निकालेंगे। इसको कट करने से प्याज की एक एक कली अलग हो जाएगी और हमें जितना पतला हो सके उतना हमें प्याज को कट करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से मैंने कट कर लिया है प्याज को। इसी तरह से बाकी बचे हुए प्याज को भी कट करेंगे और साथ में हरी मिर्च और कोथिम्बीर को भी कट करेंगे। देखिए यहाँ पर मैंने सारे प्याज और कोथिम्बीर हरी मिर्च को कट कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब हम इन प्याज को एक बड़े से मिक्सिंग बाउल में डालेंगे ताकि हमें इसे मिक्स करने में आसानी रहे। आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने एक बड़े से बाउल में डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे नमक स्वादानुसार। नमक डालने के बाद अब हम इसकी अच्छे से रगड़ रगड़ के मालिश करेंगे और इसकी एक एक कली को अलग निकालेंगे। रोज ये हमको बहुत ही ज़्यादा रुलाता है, तो आज इसकी बारी है, इसको हम रुला रुला के इसका पानी निकालेंगे।
मेरे बात किस किस को सही लगी और प्याज काटते समय कौन कौन रोता है वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसको मैंने मालिश कर करके कर करके इसकी कलियों को अलग निकाला है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से स्पाइसेस, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। आपको इसमें जितना तीखा पसंद है उतना आप डाल सकते हैं। अब हम डालेंगे वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर। इसी के साथ डालेंगे डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर।
कटी हुई मिर्ची को भी डाल देते हैं और अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे प्याज में। देखिए ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुका है और इसमें से बहुत ही अच्छे से खुशबू आ रही है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अजवाइन, इस तरह से क्रश करके डालेंगे ताकि हमारे रेसिपी में बहुत ही अच्छा इसका स्वाद आए। और इसी के साथ लेंगे एक कप भर के बेसन। एक साथ ही नहीं डालेंगे, पूरा थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। और इसमें जितना बेसन आता है उतना ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालना है बेसन हमें इसमें। आधा कप डालेंगे अभी और आधा कप बाद में डालेंगे। हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसको। इसमें हमें पानी का बहुत ही कम उपयोग करना है, बिल्कुल ना के बराबर। देखिए इस तरह से डालते जाएंगे थोड़ा-थोड़ा और इसको मिक्स करते जाएंगे। इसे बनाने के लिए मैंने एक कप बेसन का यूज़ किया है, पूरा एक कप बेसन डाल दिया है मैंने, आप देख सकते हैं। इसको भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। वैसे तो हमने प्याज को रुला रुला के उसका अच्छा खासा पानी निकाल दिया था, लेकिन ये मुझे थोड़ा गाढ़ा लग रहा है तो इसलिए मैं डाल रही हूँ एक चम्मच पानी। पानी थोड़ा कम या ज़्यादा लग सकता है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। बेसन और प्याज को हम जितना मिक्स करेंगे उतनी ही रेसिपी हमारी अच्छी बनेगी।
अब हम इसमें डालेंगे हमारी कोथिम्बीर यानी कि कटा हुआ हरा धनिया।
धनिया को भी हम अच्छे से बैटर में मिक्स करेंगे।
बैटर को चेक करने का एक तरीका बताती हूँ मैं आपको। देखिए इस तरह से थोड़ा सा बैटर लेंगे और जब हाथ से हम गिरा रहे हैं तब ये गिर रहा है, अपने आप से नहीं गिर रहा है, मतलब हमारा बैटर अभी रेडी हो चुका है।
अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच ऑयल। ये कच्चा तेल डाला है मैंने अभी, इसको भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे।
तेल डालने से जो हम रेसिपी बना रहे हैं वो बहुत ही क्रिस्पी बनती है। बैटर अभी रेडी हो चुका है। चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पे मैंने पहले से ही तेल को गर्म करने रख दिया था। अब हम तेल में इस तरह से थोड़ा-थोड़ा बैटर डालेंगे। इसका कोई शेप नहीं बनाएंगे, जैसे गिर रहा है वैसे ही हम इसको गिरने देंगे। कढ़ाई में एक साथ जितने आते हैं उतने ही हम बनाएंगे और यहाँ पर गैस की आंच को मीडियम रखेंगे। अभी हम इसमें चम्मच नहीं लगाएंगे। देखिए इस तरह से थोड़े से बबल्स कम हो जाए तब हम इसको पलटी करेंगे और इसको अलटते पलटते इसको हम अच्छे से क्रिस्पी करेंगे। जितने ये क्रिस्पी होंगे उतने ही ये अच्छे लगेंगे, पर इसका कलर हमें ज़्यादा डार्क नहीं करना है। देखिए इस तरह से जब कलर हो जाए तब हम इसको निकाल के एक प्लेट में रखेंगे। प्याज के पकौड़े के साथ हरी मिर्ची बहुत ही अच्छी लगती है खाने में, तो इसलिए मैंने चार से पाँच हरी मिर्ची ली है। उसको मैंने इस तरह से बीच से एक कट लगाया है। तलते समय ये फट सकती है, इसलिए हमने इसमें कट लगाया है। अब हम इसको इस तरह से फ्राई करेंगे। मिर्ची का कलर हमें ज़्यादा चेंज नहीं करना है। देखिए जब इस तरह से कलर थोड़ा चेंज हो जाए तब हम इसको निकालेंगे और एक प्लेट में रखेंगे और तुरंत ही डालेंगे इसके ऊपर थोड़ा सा नमक को भी हम अच्छे से मिला लेंगे नमक को भी।
और इसको।
लीजिए रेडी हो चुके हैं हमारे प्याज के पकोड़े या फिर कांदा भजी और साथ में ही केचप। कांदा भजी खाने का एक अलग ही अंदाज होता है। पहले हम एक पकोड़ा लेंगे और इसी के साथ लेंगे हरी मिर्च। आहा क्या बात है, बहुत ही टेस्टी बना है हमारा kanda Bhajiya और उसी के साथ है हरी मिर्च। उम्मीद करती हूँ आपको ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब के आगे जो बेल बटन आता है उसको भी क्लिक कीजिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।